Labradorite देखिए ऐसा क्रिस्टल है, बहुत न्यूट्रल क्रिस्टल है, इसको हम किसी भी एलिमेंट के साथ एसोसिएट नहीं करते। लेकिन labradorite की अलग अलग फायर्स आती हैं। जैसे आप इस क्रिस्टल में देख रहे हैं, इसके अंदर ब्लू फायर है, मतलब ब्लू चमक है एक, है ना। वो जो चमक होती है, जिस कलर की चमक होती है ना, उसको हम कहते हैं फायर। इस labradorite में ब्लू फायर है, किसी के अंदर ग्रीन फायर होती है, किसी के अंदर पिंक फायर होती है। मतलब labradorite अलग अलग फायर्स के साथ आता है, ठीक है। अलग अलग कलर की जो शाइनिंग करता है वो उस अलग अलग कलर के साथ आता है। ये जो labradorite crystal है, इसका नाम कहाँ से आया कि लैब्राडोर, लैब्राडोर करके एक जगह है, वहां पे ये क्रिस्टल मिला था, तो उसके बेसिस पे इसका नाम आया है। ये अलग टाइप का क्रिस्टल है, जैसे जो जिस टाइप में मार्बल और ग्रेनाइट आता है, labradorite भी उसी ग्रुप का क्रिस्टल है, जिसको फेल्सपार कहते हैं, ठीक है। ग्रीन, ग्रे और पिंक कलर की बहुत सारी अलग अलग कलर्स की फायर्स होती है। पिंक फायर जो होती है बहुत रेयर होती है, और पिंक फायर जिसमें होती है labradorite में, वो हार्ट चक्रा के लिए यूज होता है। जैसे ये ब्लू फायर है, blue fire mostly throat chakra और अबव चक्रा के लिए हम यूज कर सकते हैं। ग्रीन फायर है, आ, ये अगेन आपको बिलो चक्रा या फिर हार्ट चक्रा के साथ यूज होगा। ब्लू फायर आपके रूट चक्रा के साथ भी यूज होता है। बेसिकली हम labradorite हर चक्रा के साथ यूज करते हैं। इसके मल्टीपर्पज होते हैं, ये ग्राउंडिंग के लिए भी यूज होता है, प्रोटेक्शन के लिए भी यूज होता है। ये एम्यूलेट बनने में, तलिस्मान बनने में बहुत काम आता है। मैं इसका जो डिविनेशन में हम लोग डाउजर लेते हैं, मैं हमेशा labradorite का बनाती हूँ, क्योंकि इससे connectivity to the divine and occult बहुत जल्दी होती है। तो labradorite से मोस्टली मैं डाउजर जो डिविनेशन के लिए यूज करते हैं वो मैं labradorite का ही पसंद करती हूँ, उसकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। ये बहुत ब्यूटीफुल क्रिस्टल होता है, इसके अंदर ना समटाइम्स यू विल सी ऐसे डिजाइन होते हैं। सपोज आपने इतना बड़ा पाम स्टोन लिया है तो आप देखेंगे ऐसा लगता है फॉरेस्ट बना हुआ है, ऐसा लगेगा कि ब्लैक कलर के ट्रीज है, पूरा फॉरेस्ट बना हुआ है। तो इसके अंदर ना अर्थ की एनर्जी बहुत जबरदस्त होती है, ठीक है। इमोशंस के लिए, फॉर बैलेंसिंग ऑफ इमोशंस ये काम आता है। आईज की हीलिंग के लिए बहुत अच्छा क्रिस्टल है, आंखों के लिए। पेन रिलीफ, जहां पे भी आपको पेन हो रहा है, टेक दिस क्रिस्टल, प्रोग्राम कीजिए, वहां पे थोड़ी देर रखिए, you will be relieved, not completely but बहुत अच्छे तरीके से वहां से रिलीव हो जाएंगे।
ठीक है। प्ले ग्राउंड मतलब बेसिकली ये ग्राउंडिंग और प्रोटेक्शन का क्रिस्टल है। तो प्ले ग्राउंड जो पहले प्ले ग्राउंड होते थे, आप समझ लें एंशिएंट टाइम्स में, जैसे ग्रीक्स हो गए, रो, रोमन्स हो गए, वो ना अपने प्ले ग्राउंड्स के अंदर उनके, क्योंकि बहुत वो बुल फाइटिंग ये वो बहुत सारी चीजें करते थे, ऐसे खतरनाक खतरनाक गेम खेलते थे, तो वो वहां पे ना labradorite रखते थे, बहुत डिवाइन क्रिस्टल वो प्रोटेक्शन के लिए रखते थे कि कोई भी मिसहैपनिंग, इतनी कोई मिसहैपनिंग ना हो, ठीक है।